नमस्कार, ये एक बहुत ही स्पेशल शो है जो हम करने वाले हैं। आपने ये शब्द सुने होंगे, एवरेस्ट Summit इंडियन। अब लोग सुनते हैं कि एक भारतीय ने एवरेस्ट पर जाकर हमारा नाम रोशन करा है, लेकिन कुछ ही लम्हे होते हैं जिनमें आप देखते हैं कि पाँच लोग एक साथ बैठे हों और उन सबके पास एक ना एक रिकॉर्ड तो हो, और ये शो उसके बारे में है। थोड़ा बताते हैं कि कौन है हमारे साथ यहाँ पे, क्योंकि मुझे काफ़ी खुशी है कि हम इन सबको एक साथ एक शो पर ला पाए। और ये भी कि ये एक ऐसा सीजन था Mount Everest पे कि काफ़ी लोग Summit कर पाए, और ये चार लोग, पांचवा पहले ही कर चुका था, ये चार लोग इन्होंने Summit करा इस बारी। मैं इनको इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं अब। संगीता बहल जी, आप हमारे साथ हैं, 53 इयर्स ओल्ड पर आप बनती हैं फर्स्ट या rather oldest Indian woman to climb Mount Everest. क्या कहें आपके बारे में? आपके हस्बैंड पे अभी मैं आऊंगा, दो मिनट दीजिए मुझे। और शिवांगी जी हैं जो हमारे साथ जुड़ी हुई हैं स्काइप पे, यंगेस्ट इंडियन जो कहते हैं to scale Everest from Nepal side, Nepal की तरफ से। और अजीत बजाज जी और दीया बजाज, ये काफी यूनिक हैं क्योंकि पहले इंडियन फादर ड्यूओ बनते हैं, फादर डॉटर ड्यूओ, तो ये भी एक बहुत ही यूनिक चीज है। लेकिन अगर मैं वापस आऊं संगीता जी के पास, अंकुर बहल यहाँ पे हैं, और अंकुर बहल और संगीता बहल oldest Indian couple to scale Everest हैं, तो काफी यूनिक लोग हैं यहाँ पे शो पे। uh, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं कैसे इनका uh, धन्यवाद करूं कि आप लोग आए हमारे साथ बात करने के लिए, समझाने के लिए कि एवरेस्ट होता क्या है। काफ़ी लोगों को पता भी नहीं है, लोग सोचते हैं आजकल कि कोई भी चढ़ सकता है वहाँ पे, पर ऐसा शायद है नहीं। तो अंकुर, आप पहले समझाइए कि ऐसा क्यों नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है। आप एवरेस्ट चढ़ने के लिए ये टेक्निकल Mountain है। ये है कि काफ़ी लोग आजकल एवरेस्ट अटेम्प्ट करते हैं और काफ़ी लोग सफल भी हो जाते हैं, पर इसका ये कारण है कि ये दुनिया में सबसे हाईएस्ट Mountain है, इसकी अट्रैक्शन बहुत है। बट सारे लोग जो चढ़ते हैं वो बहुत सोच समझ के क्लाइंब करते हैं, वो ट्रेनिंग करके करते हैं। मेरे मेरे ख्याल से तीन चार साल की ट्रेनिंग चाहिए होती है, टेक्निकल ट्रेनिंग चाहिए होती है, और आपको दो तीन चीज़ों की ख्याल का ख्याल रखना पड़ता है। एक है कि अगर आप एक्लाइमेटाइज करते हैं कि नहीं अच्छी तरह, और ये आपको ग्रेजुअली जब आप ऊपर तक जाते हैं, डिफरेंट माउंटेन्स करते हैं, फिर आपको पता चलेगा कि अगर आप चढ़ सकते हैं कि नहीं। और आपको ट्रेनिंग भी करनी पड़ेगी। हमारे India में चार माउंटेनियरिंग स्कूल्स हैं वहाँ पर आप कोर्स कीजिए।
हम्म।
उसके बाद आपको पता चलेगा कि अगर आप टेक्निकल स्किल्स हैं आपको क्लाइंब करने के लिए उसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो बहुत काम करना पड़ता है। और ये ऐसा कुछ नहीं है कि कोई भी चढ़ सकता है। आपको फिट भी रहना चाहिए सारा टाइम आपको बहुत सालों के लिए ट्रेनिंग हाँ।
ठीक है। अभी फिट इंडिया के बारे में बात करेंगे पर पहली चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ संगीता जी शिखर पर भारतीय Mount एवरेस्ट के लेकिन आपके पास तो दो रिकॉर्ड हैं। आप ओल्डेस्ट वुमन हैं लेकिन आप ऑल्सो जैसे कहते हैं मियाँ बीवी हैं ओल्डेस्ट भारतीय जो एवरेस्ट क्लाइंब कर चुके हैं लेकिन आपने एक साथ नहीं करा।
नहीं।
आपने चार Summit करी हैं एक साथ जो सेवन माउंटेन्स जो कहते हैं seven summits of the world पर ये वाला आपने क्यों नहीं करा एक साथ?
एक साथ। इसलिए क्योंकि काफ़ी डेंजरस है और हमारे बच्चे हैं, दो बॉयज़ हैं, तो अगर आप मुझे अभी ओल्डेस्ट इंडियन वुमन कह रहे हैं, इसका मतलब कि मेरे पेरेंट्स भी ओल्डर हैं, तो एज ए इंडियन मुझे अपने पेरेंट्स का भी ख्याल रखना है और जब हम में से एक जाता है Mountain पे, दूसरा संभालता है सब कुछ।
घर को संभालता है।
और ये चीज़ कैलकुलेटेड रिस्क लेने पड़ते हैं Mountain में, तो दोनों एक साथ जाने का कोई बनता ही नहीं है।
हाँ हाँ। ओके। शिवांगी मैं अगर आपसे शुरुआत करूँ आपने नेपाल की तरफ़ से एवरेस्ट को क्लाइंब करा। थोड़ा बताइए कि ऐसा क्यों हुआ और ये एवरेस्ट का भूत आप आप पर कब कब से सवार था?
एक्चुअली सर मैं हमेशा से बहुत अलग करना चाहती थी अपनी लाइफ में और मैं हमेशा मैं बहुत मस्ती करने वाली लड़की थी और हमें बहुत ही नोटी थी, घर के कांच तोड़ देना और हमेशा शरारत करती रहना।
मम्मी कह रही थी मुझे आप अभी अभी भी नोटी हो।
तो मम्मी कहती थी कि बेटा तेरी एनर्जी को हम वेस्ट नहीं होने दे सकते और किसी भी बच्चे को पीट आना पकड़कर। <laughs> तो मतलब मेरा जो नोटी मुझे देखकर मेरी मम्मी ने मुझे बोला कि तेरी एनर्जी बहुत ज़्यादा है और वेस्ट नहीं हो सकती है वो, तो उन्होंने मुझे इस चीज़ में डाला। और नेपाल साइड से मैंने एवरेस्ट इसलिए किया क्योंकि चाइना साइड से 16 इयर्स की परमिशन नहीं है, सो मुझे नेपाल साइड से ही करना पड़ा।
आ, ओके ऐसी बात थी। अच्छा अच्छा। तो मैं आपसे और प्रश्न पूछूँगा लेकिन अगर दिया को मैं यहाँ पे एक प्रश्न दे सकता हूँ। दिया पापा के साथ क्यों गए?
बचपन से ही मैं पापा के साथ सब एडवेंचर्स पे गई हूँ।
हम्म
तो ये मेरे you know original adventure buddy हैं और Mountain में हम दोनों you know we think exactly you know हमारा थिंकिंग जो है, थॉट प्रोसेस जो है बिल्कुल मिलता जुलता है।
हम्म। वो सेम है। हम्म
तो um, सबसे मज़ा भी पापा के ही साथ आता है जब हम एक साथ क्लाइंब करते हैं, तो um, इसलिए।
हम्म। हाँ पिछली बार आप लोग जब प्रिपेयर कर रहे थे कि एवरेस्ट जाना है लद्दाख में आप एक ट्रेनिंग के लिए गए थे और वहाँ पे आपको स्नो लेपर्ड दिखे थे।
<laughs> हम्म, हम्म, हम्म। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, वी वर रियली बहुत ही लकी थे कि हमें चार साइटिंग्स मिली स्नो लेपर्ड्स के।
हाँ। हम्म।
हम उले में थे लद्दाख में।
और आपकी कंपनी का भी नाम स्नो लेपर्ड है मैंने सुना।
बिल्कुल।
<laughs>
You know सो मैं मेरा बहुत सौभाग्य है कि मेरा पैशन, मेरी हॉबी, मेरा प्रोफेशन सब एक ही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और uh, दिया के साथ uh, ना सिर्फ ना केवल माउंटेनियरिंग पर हम और बहुत कुछ करते हैं।
हाँ लेकिन सब कुछ।
Scuba diving skiing extreme skiing kayaking और uh,
स्कूबा डाइविंग हम्म। हाँ हाँ। आपकी बीवी ने आपको क्या कहा था कि मैं बेटी को लेके जा रहा हूँ एवरेस्ट?
uh, मैं यही कहूँगा कि मेरी बीवी बहुत सपोर्टिव थी।
हाँ।
वो बहुत घबराई जब हम दोनों Mount Everest पे थे।
सच बोलिए सच बोलिए कुछ तो कहा होगा रात को। <laughs> डांटा होगा आपको।
uh, नहीं आई थिंक uh, मैं ये कह सकता हूँ कि इतनी इतना सपोर्ट हमें मिला मेरी वाइफ से मेरे पेरेंट्स से पूरे परिवार से फ्रेंड से।
हाँ?
आई थिंक उसकी वजह से ही हम uh, हम हमारा सौभाग्य था कि हम Summit कर सके।
काफ़ी अच्छी बात है। जो गर्ल चाइल्ड के बारे में प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है आप सबको मन की बात पे भी और सोशल मीडिया पे भी Twitter पे भी धन्यवाद दिया है और कंग्रेचुलेट करा है। आप ज़रा बताइए दिया कि आपके लिए ये आपके बारे में नहीं था। आ, आपके बारे में भी था पर दूसरों के बारे में भी था। ज़रा बताइए उसके बारे में।
Um, तो मैं बहुत ही लकी हूँ कि जब से मैं बहुत ही छोटी थी मेरी मम्मी पापा ने मुझे कभी नहीं कहा है कि आप ये नहीं कर सकते क्योंकि आप लड़की हो। You know don't कोई भी चीज़ किसी की चीज़ के बारे में ये कभी नहीं बोला है कि ये नहीं करो you know या टैन हो जाओगे you know specially with mountaineering लोग सोचते हैं कि अरे लड़की बाहर जाएगी फिर टैन हो जाएगी फिर उसका तो लाइफ ख़त्म।
हम्म।
You know ये ये बात नहीं है। हम लड़कियाँ बहुत कुछ कर सकते हैं नॉट ओनली इन माउंटेनियरिंग पर सब फील्ड्स में। बस अगर हम एक चांस अगर हमें एक चांस दोगे। और uh, मुझे लगता है कि फैमिली सपोर्ट इसमें बहुत ही बड़ी चीज़ है you know to not only fight for your dreams but then also अगर फैमिली के साथ भी लड़ना होता है तो बहुत टेंशन हो जाती है।
hmm hmm
मैं सभी माँ बाप को हमारे देश में यही कहूँगा कि अपनी बेटियों को खूब उत्साहित करें।
हाँ। हम्म।
इनको जहाँ you know जहाँ ये जाना चाहें वहाँ इनको उत्साहित करें। You know just push them in that direction encourage them और ये लड़कियाँ पूरे देश को ये कहीं भी पहुँचा देंगी।
हम्म ठीक है। हम्म। संगीता आप भी ब्रेस्ट कैंसर के बारे में काफ़ी कुछ कह चुकी हैं एवरेस्ट के Summit के बाद।
हाँ तो मेरा आ, ये कॉज स्पेसिफिकली था एवरेस्ट के लिए क्योंकि काफ़ी साल पहले एक मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड ब्रेस्ट कैंसर से she passed away तो जस्ट बाय चांस मैं मिली हूँ टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में women cancer initiative Mrs Devika Bhojwani.
हम्म हम्म
और मैंने कहा मैं इस बार एवरेस्ट जा रही हूँ और मैं ये कॉज साथ स्प्रेड करना चाहती हूँ।
हम्म
तो ये दो महीने मैंने ब्रेस्ट कैंसर की अवेयरनेस में छोटे छोटे वीडियोस और फ़ोटोज़ हर पर्टिकुलर जगह पे बोलने के लिए और अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए मैंने किया।
हम्म हम्म।
और <clears throat> I think women by by nature अपने आप को कम देती हैं महत्व, तो वो भी मैं चाहती थी कि वो पूरा घर संभालती है, पूरा घर संभालती है, बदल गया है, बट ये वाली जो हेल्थ का इशू है, दे लुक आफ्टर एवरीबडी, लेकिन अपना ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। वो बदल रहा है मुझे लगता है अब। अब काफ़ी बदल रहा है वो। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये breast cancer awareness was a good cause.
बुज़ुर्ग लोग होते हैं वो सोचते हैं कि अब तो हमारा टाइम खत्म हो गया।
मैं कहूँगा कि सबको अपने आप को एक्सटेंड करना चाहिए और सारी सारी उम्र फिट रहना चाहिए। मैं अपने आप खुशकिस्मत हूँ कि मेरे जीन्स अच्छे हैं और मैंने कभी भी नहीं सोचा कि मैं 40 साल का हो गया हूँ, 50 साल का हो गया हूँ, क्योंकि अगर मैं ऐसे सोचता <laughs> तो मैं, तो मैं अगर ऐसे सोचता तो मैं कभी भी एवरेस्ट नहीं क्लाइंब करता, क्योंकि मैंने क्लाइंबिंग अपनी सीरियस क्लाइंबिंग शुरू की है 50 के बाद।
आपकी वाइफ ना ऐसे ही कर रही हैं अभी।
तो मेरे ख्याल से age is just a number.
आपने तो seven summits of the world कर ली हैं।
हाँ, 50 के बाद, 50 के बाद हाँ, मैंने क्लाइंबिंग किलिमंजारो भी 50 के बाद ही शुरू किया था और अब मैं एक साथ किया था।
पचास के बाद। और किलिमंजारो आपने एक साथ करा था।
हाँ
और चार Summit साथ में से आपने एक साथ करी है।
हाँ जी, हाँ,
तो मैम क्या मतलब क्या सोच रहे थे आप कि,
क्योंकि आ, हम दोनों आउटडोर्स के बहुत शौकीन हैं, बाहर जाते हैं, इतनी इतने सालों से हम बाहर घूमते रहे, अब क्या करें, वहाँ
हाँ। इतना प्यार के Summit पे भी जा रहे हैं आप एक साथ।
बहुत प्यार है।
लड़ाइयाँ नहीं होती ना, इसलिए ना, बिल्कुल नहीं
वहाँ नहीं होती लड़ाई?
बिल्कुल भी नहीं।
होती, टाइम ही नहीं होता, इतने थके होते हैं, सारा दिन चलते रहो और
वह कैसे?
हाँ।
फिर टेंट में जाके सो जाओ।
<laughs> ओके uh, जो वो एक मोमेंट होता है डेंजरस मोमेंट जब आप क्लाइंब कर रहे होते हैं uh, वो क्या था आपके लिए?
Um, मेरे लिए एक्चुअली नीचे आते वक्त uh, हाँ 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 बहुत ही एक्चुअली एक सेकंड स्टेप नाम का जगह है जहाँ बहुत नैरो लैडर्स uh, के साथ नीचे जाना पड़ता है।
जो मुश्किल होता है ज़्यादा मुश्किल होता है कहते हैं हाँ। हम्म। हम्म।
एक्चुअली वो मेरे लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल था।
हुआ क्या था?
एक्चुअली um, वहाँ ड्रॉप बहुत ही ज़्यादा है और नीचे नीचे हाँ नीचे देखते हो तो तो ज़्यादा डर लगता है शायद।
तो आप नीचे नहीं देख रहे थे?
तो वो मेरे लिए डेफिनेटली सबसे ज़्यादा डरावना मूवमेंट
आपके लिए सर?
मेरे लिए कैंप टू में जब हम पहुँचे तो बहुत ज़ोर से आंधी चल रही थी, 50, 60, 70 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से।
हम्म।
तो मुझे लगा या तो हमारा टेंट फट जाएगा और या टेंट के साथ हम पहाड़ से we are going to get blown off. तीन स्टेप्स हैं Summit के रास्ते में जो सबसे मुश्किल माने जाते हैं, उनको हमने पार कर लिया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर एकदम मुझे लगा कि पता नहीं क्यों मेरे चढ़ने की क्षमता कुछ कम हो गई थी, तो मैं थक रहा था थोड़ा जल्दी, तो फिर पता एकदम मेरा ऑक्सीजन जो आ रहा था मेरे मास्क में वो बिल्कुल बंद हो गया।
थके हुए। हम्म हम्म। हम्म।
तो धीरे धीरे वो जो ट्यूब थी वो पूरा ब्लॉक हो गई थी। तो आ, मैंने ऑक्सीजन मास्क निकाला और बहुत सौभाग्य, उस समय एक मुश्किल समय था मेरे लिए क्योंकि हम दोनों साथ में चढ़ रहे थे और आ, मुझे मैं दिया को रोक नहीं सका क्योंकि उधर रोक नहीं सकते और ऑल्सो बहुत ठंड थी, शायद माइनस चालीस और माइनस पैंतालीस के बीच का तापमान था।
क्योंकि रुक नहीं सकते उधर। हम्म उस टाइम। हम्म।
तो मैंने दिया को बोला कि आप आगे जाइए, आप क्लाइंब करते रहो।
आगे जाइए।
मैं रोक नहीं सकता था क्योंकि इतनी ठंड थी और अगर मेरा Summit भी चले जाता मास्क की वजह से, मैं नहीं चाहता था कि इतनी मेहनत के बाद दिया ना चढ़ पाए।
हम्म। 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 शिवांगी आप बताइए, आपके लिए, आप तो लगते हैं ऐसे कि आपको कोई डेंजर लगता ही नहीं है, लेकिन क्या आपके लिए क्या सबसे ज्यादा डेंजरस था?
मेरे लिए डेंजरस था, जैसे कि सर ने बताया अभी, मैं जब कैंप थ्री जा रही थी तो हमारी सेवन समिट्स में हम नौ लोग जा रहे थे एक साथ, और आप यकीन नहीं करेंगे सात लोग वापसी हो गए उसी टाइम। वो तूफान इतनी तेज था, मुझे जब उसको पार करना पड़ा था, मैं बीच में अटकी हुई थी, एक छोटा सा पत्थर दिखा, उसके पीछे मुंह करके बैठना पड़ा था। सो वो मेरे लिए सबसे टफ था। और मेरे शेरपा मुझे कैसे ऊपर लेकर जा रहे थे, वो मेरा जुमार खींच रहे थे, मेरा जो ग्लव था वो मेरे मतलब हाथ में नहीं आ रहा था, मेरा हाथ थोड़ा छोटा रह गया ग्लव से, और वो जो ग्लव और हाथ है वो जुमार में नहीं घुस रहे थे। तो मेरे शेरपा ने उस टाइम मेरी हेल्प करी, इटालियन दावा था जिनका नाम, वो बहुत अच्छे थे, मेरे बड़े भाई जैसे थे, और उन्होंने मेरी हेल्प करी, मुझे ऊपर खींचा और एक जगह सेव करके बैठाया।
आ, संगीता, अंकुर?
मेरे लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल होता था Mountain पे जब क्रेविसेस बड़ी हो जाती थी। अगर आप किसी Summit रोटेशन के लिए जाते थे, वो क्रेविस कई बार छोटी होती होती जब जब तक वापस आते थे वो बड़ी हो जाती थी।
हम्म। हम्म।
और uh, 2014 में जब मैंने माउंट मैकिनली क्लाइंब किया था तो मेरा नी ऑपरेशन हुआ था क्योंकि इंजरी हो गई थी, तो मेरे लिए बहुत बड़े जंप्स करने बहुत मुश्किल होते थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
सो, उस टाइम पे मुझे थोड़ा सा लगता था कि मैं क्रेविस में ना जाऊं, पर मेरे दोनों शेरपाज दोनों खड़े होके।
हम्म आपको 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 काफ़ी मदद करी उन्होंने। हाँ,
सो 2015 में तो मैं अर्थक्वेक में था, तो हम कुछ नहीं कर सके उस टाइम। हम हमारा हम बहुत खुश किस्मत थे कि हम उससे जीवित निकले।
बच गए। हम्म।
पर 2016 में जब मैं Summit से वापस आ रहा था और मेरा शर्पा मेरे साथ मेरे आगे था, तो दिन के कोई 11 बज गए थे और उस टाइम मेरे ख्याल आइस मेल्ट शुरू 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 होने लग गई थी और हमारे नीचे एक बड़ा सा स्लैब, आइस स्लैब, वो टूट गया और वो नीचे गिर गया और उसके साथ हम भी चले गए। बट हम सेफ्टी लाइन से क्लिप्ड ऑन थे, मेरी दो लाइंस थी और फिर थोड़ी देर के लिए मैं ऐसे ऐसे लटका हुआ था, पर हम थोड़ी देर के बाद निकल आए।
निकल आए।
तो दैट वाज वो मेरे लिए बहुत डेंजरस मोमेंट था।
निकला इससे। मैं एक और चीज़ कहूँगा, अंकुर अंकुर तो कोशिश ये कर रहे हैं कि सात Summit तो क्रॉस कर ली उन्होंने चढ़ ली, लेकिन वो अब वो नॉर्थ पोल और साउथ पोल भी करना चाहते हैं। आपने already north pole south pole कर ली है। आ, तो जो भी देख रहा है इनको सपोर्ट करिए, बच्चियों को सपोर्ट करिए, गर्ल चाइल्ड्स को सपोर्ट करिए, क्योंकि यही हैं वो लोग जो भारत को आ, कैसे कहूँ उस उस जगह पर पहुंचाते हैं जो कहते हैं लोग टॉप ऑफ द वर्ल्ड. धन्यवाद, धन्यवाद, thank you so much.
Thank you, thank you.